Hello everyone, सो कैसे हैं साथियों। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। और जो लोग अच्छे नहीं हैं वह सबसे पहले अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उसके बाद फिर आप अपने पढ़ाई का ध्यान रखें और तीसरे नंबर पे आप अपने जीवन से जुड़ी हुई अन्य चीज़ों का ध्यान रखें। तो चलिए आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में। यदि आप हमारे पुराने छात्र हैं तो आपको पता होगा कि हम लोगों ने दिल्ली सल्तनत की शुरुआत की थी, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था गुलाम वंश के बारे में, अंग्रेजी में जिसे हम लोग स्लेव डायनेस्टी कहते हैं, उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने गुलाम वंश के तीसरे लेक्चर को कवर किया था, जिसमें हम लोग बात किए थे बलबन के बारे में, जिन्होंने एक नए वंश की नींव भी रखी थी, जिसे हम लोग बलबनी वंश के नाम से जानते हैं। आज हम लोग गुलाम वंश के बारे में नहीं पढ़ेंगे, बल्कि गुलाम वंश के पतन के बाद जो एक नया डायनेस्टी उभर करके आता है दिल्ली सल्तनत के इतिहास में, आज का लेक्चर हम लोग बेसिकली वहीं से शुरू करेंगे। तो यदि आपने आज से पहले कभी दिल्ली सल्तनत को पढ़ा है तो मेरे ख्याल से आपको पता होगा कि दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश के पतन के बाद कौन सा डायनेस्टी गद्दी पे चल करके आता है। तो चलो, कौन सा आता है आप बता सकते हो? आप लोग पढ़े होंगे तो डेफिनेटली आप जानते होंगे। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं khilji dynasty के बारे में, ठीक है। तो khilji dynasty के बारे में पहले कुछ बेसिक बात कर लेते हैं। khilji dynasty का जो फेज है वह कब से कब रहा है। यदि आपने हमारे पुराने लेक्चर्स को देखा होगा तो मैंने आपको बताया था कि बारह सौ छह में दिल्ली सल्तनत की स्थापना होती है और बारह सौ नब्बे तक गुलाम डायनेस्टी, स्लेव डायनेस्टी का फेज रहता है। और उसके बाद बारह सौ नब्बे में चल करके आता है कौन, जलालुद्दीन खिलजी, और एक नए वंश की नींव रखता है, जिसके बारे में आज अध्ययन करेंगे। यह दरअसल तीस वर्षों का है, ठीक है, यानी कि यह तेरह सौ बीस तक रहेगा। तीस वर्षों का शासनकाल है टोटल khilji dynasty का। और तेरह सौ बीस से है मेरे ख्याल से चौदह सौ बारह होना चाहिए या चौदह सौ चौदह कहीं कहीं पे मिलता है। और फिर यहाँ पर है चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ छब्बीस या फिर चौदह सौ सड़सठ वगैरह होगा। इसको एक बार देख लेना, ठीक है, अभी तो इस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं। और बाकी का जो लास्ट का फेज है वो चौदह से छब्बीस से लेकर के सड़सठ या फिर जो हो पंद्रह सौ छब्बीस तक ये चलता है। इसको आप अभी देखो, देखो ये सैयद वंश का है फेज और ये है लोधी वंश का, ये था स्लेव डायनेस्टी का, ये है खिलजी का, ये है तुगलक का। तो हम लोग बारी बारी से एक एक करके अध्ययन करेंगे। तो फिलहाल हम लोग पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत का political history, political history of Delhi Sultanate. तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं khilji dynasty के बारे में।
देखो, आप जब भी क्लास करो तो एक बात याद रखना, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो है उसको हमेशा याद रखिए, क्योंकि बिना उसके आप इतिहास पढ़ते हैं तो यह आप मान कर चलिए कि आप एक गंभीर छात्र नहीं हैं और आप जस्टिस नहीं करने वाले हैं इतिहास के साथ, क्योंकि इतिहास का तो आधार ही है ना। यदि बैकबोन की बात की जाए तो उसका आधार है क्रोनोलॉजी और दूसरा उसका जो आधार है वह है फैक्ट। तो इन दोनों चीजों का आप कभी मत भूलिएगा। अब देखिए, khilji dynasty में मुख्य तौर पे जो है चार शासक हैं, ठीक है। शासक तो बहुत सारे हुए, लेकिन चार ही शासक के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। तो हम लोग एक एक करके पहले उनका नाम लिख लेते हैं और उनके पीरियड को लिख लेते हैं। पहला जो शासक है उसका नाम है जलालुद्दीन खिलजी। आप पूरा नाम लिखिएगा, बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ छियानवे एडी तक, ठीक है। ध्यान रखना एडी यहाँ पर कॉमन है, आप समझ रहे होंगे, एडी ही लिखना। दूसरा लिखिएगा, दूसरे व्यक्ति का नाम मेरे ख्याल से आप जानते होंगे, अलाउद्दीन खिलजी। काफी विवादित नाम है भारत के लिए ना, अभी हाल फिलहाल में जो मूवी बनी थी, पूरा नाम है अलाउद्दीन फिरोज खिलजी और उसका नाम है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। यह लिखिएगा बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह एडी के बीच का है। और तीसरे नंबर पे लिखिएगा वो है मुबारक शाह खिलजी, ठीक है, मुबारक मुबारक शाह खिलजी। और इसका जो फेज लिखिएगा तेरह सौ सोलह से लेकर तेरह सौ बीस, ठीक है, तेरह सौ बीस। और तेरह सौ बीस में ही एक साल के लिए गद्दी पे बैठता है, या फिर यूं कहें दो चार महीने के लिए गद्दी पे बैठता है, वह है नसरुद्दीन शाह खिलजी, ठीक है, पूरा लिखिएगा नसीर उद्दीन शाह या फिर नसरुद्दीन खुसरो शाह लिखिएगा, ठीक है, इसका नाम है खुसरो शाह खिलजी। और यह सिर्फ तेरह सौ बीस में ही बैठता है और तेरह सौ बीस में ही गद्दी से उतर भी जाता है, ठीक है। और यहीं से फिर खिलजी डायनेस्टी का पतन हो जाता है, यानी कि यहाँ तक खिलजी डायनेस्टी चलेगा। तो आप पूरा याद रखना, हम लोग तीस वर्षों का इतिहास पढ़ रहे हैं। यहाँ पर इसको मिटा लो, बारह सौ छह से नब्बे तो यह किसका था, स्लेव डायनेस्टी का था। यहाँ पर क्या होगा, बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस। चलो इसको मैं आ, मिटाता हूं और अब हम लोग आज का लेक्चर जो है जलालुद्दीन खिलजी से स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग इसको तीन हिस्सों में बांटकर पढ़ेंगे। पहले हिस्से में जलालुद्दीन के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद अलाउद्दीन को पढ़ेंगे। अलाउद्दीन का जो चैप्टर है थोड़ा सा बड़ा है तो इसको दो हिस्सों में बांट कर करेंगे और उसी में से इसको भी कवर कर लेंगे। बहुत छोटा है, मेरे ख्याल से दस पंद्रह मिनट का लेक्चर होगा, मुबारक शाह खिलजी और नसीरुद्दीन शाह खिलजी का। तो इन दोनों को एक साथ कवर कर लेंगे अलाउद्दीन के दूसरे हिस्से में। आज हम लोग जो पढ़ेंगे वो जलालुद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग हमारे साथ लिख रहे होंगे और ध्यान रखिएगा, लिखने से ज़्यादा आप समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इतिहास आप जितना अच्छे तरीके से आप समझ लेते हैं तो फिर आपको फैक्ट रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट, ठीक है, पहले तो आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो। कॉन्सेप्ट जब क्लियर हो जाता है ना, कहा जाता है कि कॉन्सेप्ट जो होता है वो नेट की तरह होता है।
नेट क्या, नेट यह नहीं जो तैयारी कर रहे हो आप, नेट का अर्थ यहाँ पे जाल से है और फैक्ट जो है ना उसमें पड़ने वाले मछलियों की तरह है। तो आपका कहा जाता है कि आपका जाल जितना बड़ा होगा और जितना बेहतरीन होगा उतनी बेहतरीन बेहतरीन मछलियां भी फंसेंगी, ठीक है। तो इसीलिए आप अपने कॉन्सेप्ट को मजबूत कीजिएगा। रट तो आप कहीं से भी लीजिएगा, यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर हैं जो आपको रटवाते हैं, तो आप रट सकते हैं वहां से, उससे क्या दिक्कत है। चलो तो फिर आ, सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक यह जानो कि जो खिलजी शब्द है वह दरअसल चल करके आया कहाँ से है। इसके बारे में एक दो फैक्ट लिखना, यहाँ से सवाल पूछे गए हैं इसीलिए मैं इसको लिखवा रहा हूँ। खिलजी जो शब्द है दरअसल खिलजी को खिलजी नहीं लिखा जाता है, खलजी लिखा जाता है, ठीक है, खलजी लिखा जाता है, K H A L J I, Khalji, ठीक है। अब देखो इसमें पहले जो क्या हुआ कि कुतुबुद्दीन ऐबक के समय से इल्तुतमिश का जो फेज है पूरा स्लेव डायनेस्टी का, उसके बारे में यह था कि ये सभी के सभी लोग जो टर्किश थे, तुर्क से चल करके आए थे। लेकिन जो खिलजी वंश के बारे में पता चलता है कि ये लोग टर्किश हैं कि अफगान हैं, इसको लेकर के काफी डिबेट हुआ है, तो कोई भी निष्कर्ष निकला नहीं है। तो एक दो पॉइंट है इसमें, वह हम लोग लिख सकते हैं कि खलजी जो शब्द है वह खलज शब्द से बना है, ठीक है, खलज शब्द से। और खलज जो है दरअसल अफगानिस्तान का एक गांव का नाम था, इसलिए लोग अंदाजा लगाते हैं कि यह दरअसल अफगानिस्तान से चल करके आया था खिलजी, ठीक। अब देखो कहता है कि खलजी के रहने वाले खिलजी चौसठ तुर्क जातियों में से एक थी। तुर्क जातियां जो थी टोटल चौंसठ थी, इसी में से एक थी कौन? खलजी डायनेस्टी, खलज, खलज तुर्क, ठीक है। इनके बारे में कहा गया यह तो खलज तुर्क तो थे, लेकिन यह दरअसल इनके पास स्पेशल राइट्स नहीं था, इनके पास बहुत ज्यादा अधिकार नहीं था। जैसे भारत में, प्राचीन भारत में पढ़ेंगे तो शूद्रों के पास एक सीमित अधिकार था, व्यापार करने का भी अधिकार नहीं था, तो बहुत आगे चल करके मिलता है गुप्त काल में। तो उसी तरीके से आप यहाँ पर भी देखोगे तो खलजी जो अफगानिस्तान के ही हैं, चौसठ तुर्क जातियों में से एक है, लेकिन इनको विशेषाधिकार नहीं था बाकी लोगों की तरह, ठीक है। इसीलिए जो कुछ भी जो वहाँ का डोमिनेटिंग सोसाइटी था उनके तमाम सारे कल्चर्स को इन लोगों ने अडॉप्ट कर लिया। तो कई लोगों ने इसे माना है कि ये लोग अफगानी हैं क्योंकि अफगानिस्तान से बिलोंग करते थे, और कई लोगों ने माना है कि चूंकि चौसठ तुर्क जातियों में से एक जाति खलज थी, इसीलिए इसको कई लोगों ने कहा है कि ये लोग टर्किश हैं। अब इसको लेकर के विवाद है, इतिहासकारों का एक ग्रुप यहाँ पर भी सहमत है और एक ग्रुप यहाँ पर भी सहमत है। तो अब आपको क्या करना है कि आपको दोनों याद रखना है। तो जहाँ पे कंफ्यूजन पर आधारित सवाल होता है वो लोग पूछते ही नहीं है, इसलिए आप टेंशन मत लीजिए।
चलो अब देखो, यह जो यहाँ से चल करके आते हैं ना, तो ये लोग दरअसल जब इल्बरी वंश का, कौन इल्बरी वंश को ही हम लोग क्या कहते हैं, गुलाम वंश। तो गुलाम वंश का जब ये लोग डिक्लाइन करते हैं, उस, उसका जो अबॉलिशन करते हैं, उन्मूलन करते हैं, उस प्रक्रिया को ही दरअसल इतिहास में खलजी रिवॉल्यूशन कहा गया है। यदि आपसे मेंस में यदि आपसे सवाल पूछा जाए कि खलजी रिवॉल्यूशन था दरअसल क्या, इस प्रक्रिया को ही बोला गया है। जब खिलजी वहां से चल करके आते हैं और यहाँ के इल्बरी वंश का समाप्त करके नए वंश की नींव रखते हैं, इस प्रक्रिया को ही खलजी रिवॉल्यूशन कहा गया है। तो यह दरअसल खलजी शब्द के बारे में कुछ जानकारी था जो मेरे ख्याल से आपको जानना चाहिए, वहां से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग, आ, अब हम लोग बात स्टार्ट करते हैं कहाँ से, जलालुद्दीन खिलजी से, जहाँ से खिलजी वंश का नींव रखाता है। अब देखो जलालुद्दीन खिलजी जो है उसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन मेरे ख्याल से आपके पास पहले से ही होना चाहिए, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब कैकुबाद था, ठीक है, जब कैकुबाद गद्दी पे बैठा था उस समय यह समाना का सूबेदार हुआ करता था, तो वहां से इसको बुला लिया गया था अपने पास और इसको शाही अंगरक्षक के तौर पे अपने यहाँ रखा था। और शाही अंगरक्षक जो बॉडीगार्ड होते थे उसको क्या कहा जाता था, सर ए जादार, ठीक है, सर ए जादार। आप इसको लिखना, ठीक है, मध्यकालीन भारत में ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, कि आप बताओ सर ए जादार का क्या शाब्दिक अर्थ था, या फिर जो कैकुबाद का शाही अंगरक्षक था उसको क्या कहते थे। तो जब यह गद्दी पे बैठा, ठीक है, जब इन्होंने कैकुबाद की हत्या करवाई और कैकुबाद की हत्या करवा करके उसका लाश जो है दिल्ली में यमुना नदी, दिल्ली आपको पता है कि दिल्ली में यमुना नदी बहती है, तो दिल्ली के यमुना नदी में उसका लाश को फेंकवा दिया। और जब गद्दी पे बैठा तो उस समय जो तारीख की यदि बात की जाए राज्यारोहण की, जब यह गद्दी पे बैठा तो तारीख है तेरह जून बारह सौ नब्बे, इस दिन यह दरअसल गद्दी पे बैठता है, ठीक है, यहाँ तक आप समझ पा रहे हो। तेरह जून बारह सौ नब्बे को गद्दी पे बैठता है। इस समय जो इसकी उम्र है सत्तर साल मानी जाती है, इसीलिए इसे बुजुर्ग मुसलमान भी कहा गया है। और यह दरअसल आगे चल करके एक स्टेटमेंट भी जारी करेगा कि मैं लोगों की हत्या नहीं करता हूं क्योंकि मैं एक बुजुर्ग मुसलमान हूं, इस तरीके से इसका स्टेटमेंट है जिससे सवाल पूछा गया है। तो आपसे यदि पूछा जाए कि कितने ईस्वी में या फिर कितने तारीख को जलालुद्दीन खिलजी गद्दी पे बैठा था, तो आप इस पॉइंट को याद रखिएगा। इस तरीके से सवाल कई बार पूछे गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं एक एक करके, अब जलालुद्दीन खिलजी के बारे में कुछ पॉइंट लिखते हैं। जलालुद्दीन खिलजी से ऐसे कम ही सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन जलालुद्दीन खिलजी चूंकि फाउंडर हैं तो इनसे सवाल तो बनता है। तो यदि वो लोग आपसे सवाल पूछ दें तो ऐसा नहीं कि आपको सवाल का आंसर ही ना आए। तो चलिए लिखिएगा एक एक पॉइंट कर करके। पहला पॉइंट लिखिएगा, पहले पॉइंट की यदि बात की जाए तो आप लिख सकते हैं जलालुद्दीन खिलजी एक निष्ठावान, दयालु और उदार व्यक्ति था। ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी एक निष्ठावान निष्ठावान, दयालु एवं उदार व्यक्ति था। ठीक है, उदार चरित्र था इसका, क्योंकि बुजुर्ग हो चुका है तो अब युवा नहीं है ना कि लड़ेगा। ठीक है, युवा लोग तो ज्यादा फड़फड़ाते हैं, जैसे आप लोग युवा हो तो ज्यादा फड़फड़ाते हो। अब यह चूंकि सत्तर साल का बुजुर्ग हो चुका है तो अब तो उदार ही रहेगा, लेकिन एक आध काम ऐसा भी किया था ना जिससे आप कह भी नहीं सकते हो कि उदार था या बुढ़ा था। ठीक है, वो आगे बताता हूँ मैं। जलालुद्दीन खिलजी के बारे में कहा जाता है कि बलबन के शासनकाल में ही अपनी सेवा की शुरुआत कर दी थी। ठीक है, किसके समय से? बलबन के समय से ही अपना काम शुरू किया था। ठीक है, बलबन के समय से ही। अब देखो बलबन के बारे में जब बोलूं ना तो आपको दिमाग में आना चाहिए बलबन जो अपना लाइफ शुरू किया था कहाँ से, इल्तुतमिश के समय से, और शासक का बना नसरुद्दीन महमूद शाह के मरने के बाद, जो इसका ससुर था उसको जहर देकर मार दिया था। ठीक है, इसी समय से। और यह दरअसल जलालुद्दीन जो था वह सेना में ही था। ठीक है, सेना नायक हुआ करता था बलबन के समय से ही। धीरे धीरे कर करके इसका पोस्ट बढ़ता गया और फिर कैकुबाद की हत्या करके गद्दी पे बैठता है। इसके बारे में तीसरे पॉइंट लिख सकते हैं जो कि आपको नोन पॉइंट है, खिलजी वंश का फाउंडर है। ठीक है, इसका एक अचीवमेंट लिखे, टाइटल, इसका एक उपाधि दिया गया था, इसको कैकुबाद ने दिया था। बोलो कौन सा उपाधि? शाइस्ता खां की उपाधि। आपको याद है पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, यदि आपने लिखा होगा तो ठीक है, आप यहाँ पर भी लिखें, जलालुद्दीन खिलजी को शाइस्ता खां की उपाधि दी गई थी। और जलालुद्दीन खिलजी का यदि बोला जाए कि पॉलिटिकली रूप से, ठीक है, राजनीतिक तौर पे इसका जो करियर है वह क्लाइमेक्स पे कब गया, ठीक है, तो आप कह सकते हो कि कैकुबाद के समय में इसका जो पॉलिटिकल करियर है वह धीरे धीरे कर करके क्लाइमेक्स पे चला गया। अब पूछा जाए कि कैकुबाद के समय किस पोस्ट पे था, तो एक मैंने आपको बताया था सर ए जादार, ठीक है, वो आपने लिख लिया, शाही रंगरक्षक, शाही क्या अंगरक्षक। और मैंने यह भी बताया था कि यह दरअसल पहले समाना का सूबेदार था। देखो यू जी सी नेट का प्रीवियस ईयर बनाओगे ना तो वहां पे यह सवाल पूछा गया है कि जलालुद्दीन खिलजी जो है वह शासक बनने से पहले कहाँ का सूबेदार था, तो समाना का था। ठीक है, और वहीं से इसको बुलाया जाता है। और युद्ध जब युद्ध जीतता है कहाँ का, भटिंडा का, तो इसको आरिजे ममालिक बना दिया जाता है। ठीक, इसके समय में कैकुबाद के समय में देखो इसका कितना प्रमोशन हो रहा है, आरिज ए ममालिक का भी पोस्ट दिया जा रहा है। अब आरिज ए ममालिक का पोस्ट क्या होता था कोई बता सकता है? पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि आरिज ए ममालिक होता था जो सैन्य प्रधान होता था, सेना का प्रधान होता था। ठीक है, और वह पोस्ट पे इसको बैठाया गया था। अब देखो जो भी आरिज ए ममालिक बनेगा तो एक संभावना बनती है कि आगे आने वाला समय में हो सकता है कि वो शासक बने। जैसे ही शासक कमजोर पड़ेगा तो वह अटैक करके शासक की गद्दी पे बैठ जाएगा।
अब क्या हुआ कि तेरह जून बारह सौ नब्बे को गद्दी में बैठा, और आपसे पूछा जाए कि गद्दी पे जो बैठा था वह कौन सा किला था, आपसे पूछा जाए, क्योंकि पूछा गया है इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ, किलू गढ़ी का किला में, ठीक है, किलू गढ़ी का किला, यह दिल्ली का ही हिस्सा है, दिल्ली में ही एक किला है, आप दिल्ली कभी जाओ तो आप घूम सकते हो यहाँ पे, ठीक है, यमुना के किनारे है। आगे लिखना अगला पॉइंट, सुल्तान जो था जलालुद्दीन खिलजी, वह बाकी लोगों के प्रति जो उसके दुश्मन थे या फिर विद्रोही थे उसके प्रति बहुत ही कमजोर नीति अपनाया, ठीक है, इसका पॉलिसी बहुत ही वीक था। और इसने कहा कि मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ, ठीक है, मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ और मुसलमानों का रक्त बहाने की मेरी आदत नहीं। यह पूरा स्टेटमेंट लिखो, फिर से बोल रहा हूँ, मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ और मुसलमानों का रक्त बहाने की मेरी आदत नहीं। यह कौन कह रहा है? यह जलालुद्दीन खिलजी कह रहे हैं। इसके ठीक उल्टा काम करेंगे अलाउद्दीन खिलजी, वो तो शुरू से लेकर के अंत तक रक्त ही बहाएंगे, ठीक। अब देखो बारह सौ नब्बे में जब यह गद्दी पे बैठा तो इसी के समय एक जो है एक व्यक्ति है जिसका नाम है मलिक छज्जू, इसका भतीजा भी था यह, ठीक है, मलिक छज्जू, और इसका भतीजा अलाउद्दीन खिलजी भी होता है, जो कि आगे चल करके दामाद भी बनेगा। तो इसकी बेटी पे वो लाइन मारते रहता है पहले से ही। अब देखो बारह सौ नब्बे में जब मलिक छज्जू विद्रोह कर देता है, दरअसल यह रहता कहाँ का है, यह कड़ा मानिकपुर एक जगह है, ठीक है, कड़ा मानिकपुर, यह इलाहाबाद का ही हिस्सा है, ठीक है। तो वहां का दरअसल यह सूबेदार रहता है। और बारह सौ नब्बे में जैसे ही चाचा गद्दी पे बैठता है, भतीजा वहां पर विद्रोह कर देता है। अब कहता है कि मैं भी स्वतंत्र रहूंगा। अब हुआ क्या कि सुल्तान सोचा कि चलो ठीक है, भतीजा है, पहले माफ कर दिया, फिर किया तो उस बार जाकर के उसको कुचल दिया, ठीक है, और कुचल करके विद्रोह दबा दिया। अब चाचा चूंकि था ना, तो भतीजे ने क्या कहा कि माफी मांग लिया, तो चाचा ने इसको माफ कर दिया। माफ करने के बाद कहा कि देखो बेटा, तुम काफी दिन यहाँ रह लिया, अब तुम चलो मुल्तान। तो इसको मुल्तान का गवर्नर बना देता है, कड़ा मानिकपुर से हटा करके, इलाहाबाद के हिस्से से हटा करके, ठीक। अब एक सवाल आता है कि सुल्तान कौन ऐसा सुल्तान था दिल्ली सल्तनत का जिसने प्रशासनिक व्यवस्था में अनावश्यक हस्तक्षेप और कर नीति को त्याग दिया था? तो वह इसी व्यक्ति का नाम है जलालुद्दीन खिलजी ने ही दरअसल इस पॉलिसी को अपनाया था। आगे लिखिएगा, इस पॉइंट को आपने लिखा जो मैंने अभी बोला, आप लिख लेना, क्योंकि इससे सवाल पूछ देगा तो आप क्या करोगे, ठीक है, आप तो कुछ कर नहीं पाओगे। <clears throat> अब देखो, अब आपके मन में सवाल उठ सकता है कि अब बताओ सर कि जब इलाहाबाद के हिस्से से इसको हटा दिया गया तो फिर इलाहाबाद में भी तो किसी को सूबेदार बनाया गया होगा। तो हाँ, इसका एक फेवरेट व्यक्ति था जो इसकी बेटी का भी फेवरेट था, ठीक है, जो इसका आगे चल करके मतलब इसकी बेटी का बॉयफ्रेंड बनता है और आगे चल करके दामाद भी बन जाता है। बताओ कौन है?
उस व्यक्ति का नाम है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। इसको कह देता है कि अब तुम रहेगा, यहाँ से मलिक छज्जू जा रहा है, अब तुम इलाहाबाद को संभालो। अलाउद्दीन खिलजी का नाम इस समय अलाउद्दीन खिलजी नहीं है, ठीक, अलाउद्दीन खिलजी का नाम इस समय जो है अली गुरशप है। लिख लेना, आपसे पूछा जाएगा कि अली गुरशप किसका नाम था, तो वह अलाउद्दीन खिलजी का ही नाम था, ठीक है। जब वो गद्दी पे नहीं बैठा है, अभी तो बच्चा है ना, अभी तो वो प्रांतपति बनाया जा रहा है, उसको सूबेदार बनाया जा रहा है। आगे लिखिएगा अगला पॉइंट, सुल्तान के ही समय, देखो जलालुद्दीन खिलजी के समय क्या हुआ कि एक ईरान का सेंट था, ठीक है, ईरान के एक संत थे, उनका नाम था सिद्धि मौला। आप लिखिएगा, उनका नाम था सिद्धि मौला। ये बहुत फड़फड़ा रहे थे, यह भी विद्रोह कर दिए, ठीक है। तो अब तो पहले इसके भतीजे ने विद्रोह किया था, पहले से ही गर्म था। इसका जो ईरानी संत है जिसका नाम है सिद्धि मौला, उसने विद्रोह कर दिया। तो इसने क्या किया कि भेजवाया हाथी को, और हाथी से क्या करवाया कि उसको दबवा दिया, सिद्धि मौला को हाथी के पैरों के नीचे रख करके इसको कुचलवा दिया। बोला संत है, संत की तरह रहो, ज्यादा फड़फड़ाओगे तो यही होगा। तो हाथी के पैरों तले कुचवा दिया। आपसे पूछा जाए कि जलालुद्दीन खिलजी ने आ, किस संत को हाथी के पैरों तले कुचलवा दिया था, तो लिखिएगा ईरानी संत सिद्धि मौला को, ठीक है। और उसके बाद इसमें आपसे पूछा जाए कि जब ईरानी संत सिद्धि मौला ने रिवोल्ट किया था तो इसके साथ कौन कौन व्यक्ति था जलालुद्दीन खिलजी के साथ जो उसको मदद किया था जलालुद्दीन खिलजी को विद्रोह को दबाने में, तो लिखिएगा हथिया पायक और निरंजन कोतवाल। यह जलालुद्दीन खिलजी का आदमी है। नाम थोड़ा सा अजीब लग रहा है ना, कोई बात नहीं, आपका नाम कौन सा अच्छा है, हथिया पायक प्लस निरंजन कोतवाल। यह दरअसल इसी का व्यक्ति है। यह मिलकर के इन दोनों के साथ मिलकर के सिद्धि मौला के रिवोल्ट को दबा देता है और सिद्धि मौला को हाथी के पैरों तले कुचलवा देता है। सोचो, अब पहले तो बोल रहा था कि मैं एक उदार मुसलमान हूँ, अब का मैं हत्या नहीं करना चाहता हूँ, मैं खून नहीं बना बहाना चाहता हूँ। अब देखो कोई आदमी बिना कट्टर हुए, बिना मतलब हार्डकोर हुए इस तरीके से कैसे हुआ कि हाथी के पैरों तले किसी को कुचलवा देगा? बताओ, वो चिल्लाता रह रहा होगा तो हुआ ही नहीं, मतलब चलो ठीक है मरवा दिया तो क्या करें अब, तो उसका मन। आगे बढ़ते हैं, एक पॉइंट यहाँ पे लिखिएगा, जो सिद्धि मौला जो था उसी से रिलेटेड फैक्ट है। सिद्धि मौला जो था ना, वह दरअसल पंजाब का एक शेख थे, ठीक है, पंजाब के एक शेख थे। शेख धार्मिक गुरु को कहा जाता है। ऐसे तो शेख सऊदी अरब में सब लोग बनते फिरते हैं, दुबई में। पहले जो कहा जा रहा था वो धार्मिक गुरु को, ठीक है।
वह दरअसल पंजाब के थे, ठीक है। इनके गुरुजी पंजाब में एक जगह है अजोधन, वहीं के रहने वाले थे। और उस इनके गुरुजी का नाम था, गुरुजी के नाम से सवाल पूछा जाता है, बहुत फेमस व्यक्ति हैं जिनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। कहाँ पर बताओ, गेस करो। फरीद पढ़ेंगे हम लोग कहाँ, नहीं बताओगे? सूफी जब मूवमेंट पढ़ेंगे ना वहां पर पढ़ेंगे, नाम से आपको पता चल गया होगा, आपको मौका दिया आपने बोला ही नहीं। फरीद उद्दीन गंज शक्कर, ठीक है, गंज शक्कर यह दरअसल इनका नाम है और इनके बारे में हम लोग बहुत विस्तार से पढ़ेंगे सूफी मूवमेंट में। अभी आप फिलहाल इतना लिखो, सिद्धि मौला किनके चेले थे? इनके शिष्य थे। उल्टा मत लिख लेना, यह शिष्य था, सिद्धि मौला शिष्य था और यह गुरु थे, ठीक है। चलो, यह तो बातें हो गई जलालुद्दीन खिलजी के बारे में, बेसिक बातें जो आपको जानना चाहिए था। अब हम लोग जलालुद्दीन खिलजी के थोड़ा सैन्य अभियान को भी पढ़ते हैं। अब देखो, मैं आपको बताता हूँ कि जब भी कोई पहला शासक चल करके आएगा किसी भी डायनेस्टी का, तो उसको तो आक्रमण करना पड़ेगा ना, क्योंकि उस समय ज्यादा विद्रोह वगैरह होगा, तो उसको मिलिट्री इन्वेजन करना होगा, कहीं पे भी करना होगा, तो आक्रमण किए बगैर वह एक प्रशासनिक व्यवस्था को कायम नहीं कर पाएगा। और सच बात यही होता है कि किसी भी डायनेस्टी का जो पहला रूलर होता है, जो पहला शासक होता है, वह आक्रमण करने में ही उसका जीवन बीत जाता है। उसी तरीके से जलालुद्दीन खिलजी का भी जो जीवन है वह आक्रमण करने में ही बीत जाएगा और मात्र छह साल रहता है गद्दी पे, बारह सौ नब्बे से छियानवे। बाबर को देखो पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर पंद्रह सौ तीस, ऐबक को देखो बारह सौ छह से लेकर बारह सौ दस तक। इस तरीके से लोग चार साल पांच साल, कोई छह साल रहता है, कोई सात साल रहता है, तो उसमें कोई भी चीज कर नहीं पाता बेहतरीन तरीके से। उसके बाद के शासकों को देखो तो वो लोग एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे भी बहुत सारे कार्य करते हैं, लेकिन यह नहीं करेगा। तो इसके समय में कुछ सैन्य अभियान हुए थे, उसको आप लिखिए, मेरे ख्याल से आपको लिखना चाहिए, ठीक है। नहीं लिखेंगे तो आपकी गलती है, ध्यान रखिएगा, यहाँ से सवाल पूछा जाएगा। पहला जो है अंग्रेजी में बोलते हैं मिलिट्री एक्सपेडिशन, आप लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। पहला जो आक्रमण करता है वह रणथंभौर पे करता है, ठीक है। कहाँ पे? रणथंभौर पे। रणथंभौर पे कब करता है लिखना, टाइम के साथ लिखना। बारह सौ नब्बे में लिखा, सॉरी बारह सौ नब्बे में किया। यहाँ का जो शासक है उसका नाम है हमीर देव। आपसे पूछा जाता है कि बारह सौ नब्बे में जब जलालुद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया रणथंभौर पे, तो वहां का शासक कौन था? तो उसका नाम था हमीर देव, ठीक है। और जब आक्रमण किया तो देखा कि वहां का जो किला था ना, वहां का जो फोर्ट था रणथंभौर का, बहुत ही स्ट्रांग था। तो गया, आक्रमण तो किया, लेकिन किला इतना इतना मजबूत था कि कुछ कर नहीं पाया। तो मतलब सोचा कि चलो यार इसको नहीं जीतेंगे, तो अपने इच्छा को मार दिया।
ठीक है, इक्शर को क्या मारा तो इतिहास में लिखा गया, हो सकता है उधर वाला शासक ज्यादा मजबूत रहा हो, इसको मार के पिलपिला दिया हो, तो लिखा ही नहीं गया। तो अब जितना लिखा गया उतना ही हम लोग अध्ययन करेंगे। तो कहा जाता है कि मतलब दुर्ग का जो कंडीशन इतना स्ट्रांग था कि जलालुद्दीन खिलजी मतलब देख करके कहा कि नहीं नहीं अब इसको नहीं जीतेंगे, बहुत मजबूत है। हो सकता है कि उसको बहुत मार मारा होगा, क्यों बूढ़ा भी तो था ना, तो पकड़ा गया और कूट दिया होगा। रणथंभौर में भी राजपूत लोग रह रहे थे, उस समय आक्रमण किया होगा तो कुटाया होगा। खैर इतिहास में मेंशन नहीं है। आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर पे। दूसरे नंबर पे जो आक्रमण किया है वो लिखिएगा मंदसौर पे किया है। ठीक है, कोई बताएगा मंदसौर कहाँ में है? मैं अभी छोड़ रहा हूँ किसी के ऊपर, कोई बता सकता है तो बताओ, नहीं बताओगे? मंदसौर लिखना मालवा का ही हिस्सा है, मध्य प्रदेश का हिस्सा। ठीक है, बारह सौ बानवे में यहाँ पर आक्रमण करता है और मंदसौर पर कोई जीत लेता है। ठीक है, और जीतने के बाद क्या करेगा, ऑब्वियसली दिल्ली सल्तनत के हिस्से में इसको मिला लेगा। तीसरे नंबर पे आप लिख रहे हो ना, मैं मिटाते चलूंगा, मैं फास्ट काम कर रहा हूँ। भिलसा लिखिए, भिलसा तीसरे नंबर पे लिखिए। तीसरा जो आक्रमण करता है वह भिलसा पे करता है। कहाँ पर? भिलसा पर। यह कहाँ लिखा रहा है? तीसरे नंबर पे लिखिएगा भिलसा। भिलसा पर जो आक्रमण करता है वह बारह सौ बानवे में करता है। कब? बारह सौ बानवे में, उसी साल। यहाँ पर जब आक्रमण किया तो अपने भतीजा को लेकर के गया था। कौन भतीजा? अली गुरशप। हम लोग अलाउद्दीन खिलजी उसको कह रहे हैं। अलाउद्दीन खिलजी को लेकर के गया। अब अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर पहली बार अभियान में जा रहा है, बहुत मजबूत आदमी था, उसको लेकर के गया और भिलसा को जीत लिया। अलाउद्दीन खिलजी तो मजबूत था ही, अब जीत लिया भिलसा को, चाचा भतीजा दोनों ने मिलकर आक्रमण किया, तो वहां से बहुत सारा धन इकट्ठा किया जीतने के पश्चात। उसके बाद किया क्या कि कहा कि देखो अब तो तुम मेरे साथ युद्ध जीते हो तो तुमको तो कुछ इनाम मिलना चाहिए। तो अलाउद्दीन खिलजी को कहा कि देखो कल तक तो तुम इलाहाबाद संभाल रहे थे, अब मैं तुम्हें एक नया प्रांत देता हूं, तुम उसे भी संभालो, अवध। ठीक है, अवध का प्रांत देता हूं, तुम उसे भी संभालो। अब दो जगह का सूबेदार बन गया। देखो ऐसे ही धीरे धीरे आदमी स्ट्रांग होता है, समझ रहे हो? चलो आगे बढ़ते हैं। अब हुआ क्या कि यह व्यक्ति पहले धीरे धीरे जब इसका प्रमोशन होता है, इसके मन में आ गया लालच। ठीक है, लालच बुरी बला है, आपने पढ़ा होगा ना, फिर भी तो आप लोग भी तो लालची हो, जे आर एफ करना चाहते हो ना छब्बीस लाख के लिए। लालच बुरी बला है, और लालच यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी के दिमाग में आया और इसने क्या सोचा कि अब तो चाचा बूढ़ा ही गए हैं, तो अब मैं गद्दी पे बैठना चाहता हूँ। ठीक है, इसके मन में बहुत सारा भाव आया यार अब अब क्या हुआ, चाचा का तो टाइम निकल गया, अब तो मुझे गद्दी दे देना चाहिए था, इनका तो कोई बेटा उटा ही नहीं है।
तो इसके मन में थोड़ा गंदा भाव आया चाचा के प्रति। किसी को भी आता है यार, जब बेटी चाचा के बेटी के प्रति आएगा, चाचा के प्रति क्यों नहीं आएगा, ठीक है। हालांकि मतलब उन दोनों का लव मैरिज हुआ था, चाचा की जो इसकी बेटी है जलालुद्दीन की खिलजी की बेटी जो है और अलाउद्दीन का विवाह होगा, दोनों का लव मैरिज होता है। फिर भी शुरुआती दौर में तो कहते हैं ना लोग गंदे नजर से देख रहे हैं, ठीक है। चलो अब हुआ क्या कि जब इसके मन में भाव आया तो इसने जलालुद्दीन खिलजी को कहा कि ऐसा है कि मैं आक्रमण करना चाह रहा हूँ चंदेरी पर, ठीक है। और दरअसल यह आक्रमण करना चाहता था कहाँ पर, देवगिरी पर, ठीक है। देवगिरी कहाँ का इलाका है, महाराष्ट्र का इलाका है। यहाँ पर राजा रामचंद्र देव शासक रहता है, उससे इसको एक अलग दुश्मनी रहता है अलाउद्दीन खिलजी का, पता नहीं कौन सा चक्कर रहता है उसको तो मैं भी नहीं जानता हूँ। तो देवगिरी पर आक्रमण करना चाहता है, लेकिन देवगिरी पर आक्रमण करने से जलालुद्दीन डरता है। तो डायरेक्ट इसको कहता नहीं कि चाचा देवगिरी पर आक्रमण करते हैं, चाचा कहता है कि चाचा चंदेरी पर आक्रमण करेंगे, आप आदेश दीजिए। चाचा कहते हैं कि ठीक है, ऐसे भी जीता था ना दो युद्ध, तो चाचा को भरोसा था कि मार के पिल पिला देगा। तो चंदेरी पे युद्ध करने के लिए इसने हामी भर दी कि जाओ चंदेरी पे आक्रमण कर लो। लेकिन चंदेरी के बहाने अलाउद्दीन खिलजी चला गया देवगिरी पे। अब यही से सवाल आपसे पूछा जाता है कि देवगिरी पर पहला आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी ने कब किया था? तो देखो इस समय अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान नहीं है दिल्ली सल्तनत का, लेकिन फिर भी आक्रमण कर रहा है देवगिरी पे, इसलिए टेक्निकल सवाल यहाँ से उठा के पूछे जाते हैं। अब जब अलाउद्दीन खिलजी जब शासक बनेगा तब भी उस समय भी वह आक्रमण करेगा कहाँ पर, रामचंद्र देव पे, जो कि देवगिरी के शासक हैं, ठीक है। यहां तक आप समझ रहे हो। यहाँ पर आक्रमण करने का योजना बनाया और योजना बनाने के साथ आक्रमण कर भी दिया, ठीक है। तो बारह सौ छियानवे का टाइम चल रहा है, अलाउद्दीन खिल जलालुद्दीन खिलजी इसी साल अल्लाह के प्यारे हो जाएंगे, इनको अल्लाह बुला लेंगे, ठीक है। तो बारह सौ छियानवे में ही क्या करता है, आक्रमण करता है। कौन? अभी अल्लाह को प्यारे नहीं हुए जलालुद्दीन, अभी जिंदा है। अलाउद्दीन उनके जिंदा रहते भर में आक्रमण करते हैं देवगिरी पे, और देवगिरी के शासक का नाम है रामचंद्र देव, लिख लीजिए रामचंद्र देव नाम है, ठीक है। यहाँ पर आक्रमण करने के बाद यहाँ से बहुत सारा धन संपत्ति बटोरते हैं, ठीक है, बहुत सारा चीज जीत लेते हैं। और उसके बाद मन में और पाप आने लगता है, ठीक है, लगता है कि अब क्या, अब तो जीत ही गए हैं, जीत ही गए हैं, अब कुछ मेरे हाथ में आ, सब कुछ मेरे हाथ में, अब चाचा के हाथ में क्या रहा। तो अब क्या करता है कि रामचंद्र देव तो यहाँ से अलाउद्दीन खिलजी की अधीनता स्वीकार कर लिया, बोला कि ऐसा है सर कि माफ कर दीजिए, मैं आपको एनुअल टैक्स दूंगा जितना आप बोलेंगे, आज से ये राज्य आप ही का रहा, मैं आपका अधिकारी रहा, ठीक। अब वहां से लौटता है वह, लौटने के बाद क्या करता है कि अलाउद्दीन खिलजी का दो रहता है चेला चपाटी, सबका रहता है, तो अलाउद्दीन खिलजी का दो रहता है चेला चपाटी, एक का नाम रहता है मोहम्मद सलीम, ठीक है, एक का नाम है मोहम्मद सलीम, और दूसरे इसका चेलवा है उसका नाम है, लिख लीजिएगा, इख्तियार उद्दीन, नाम जरूर लिखना, इससे पूछा जाता है। इख्तियार उद्दीन, ये दोनों इसका चेला है, अलाउद्दीन खिलजी के अंदर काम करता था। अब देखो, चूंकि अलाउद्दीन खिलजी के मन में आया पाप, सोचा कि चाचा का हत्या करवा दे, तो अपने से तो कर नहीं सकता था, तो उसने क्या किया, अपने दो चेला चपाटी को खिलाया पिलाया होगा, बोला कि ऐसा है कि जब पहुंचे वहां तो सीधा गर्दन उतार देना। अब अलाउद्दीन खिलजी इशारा करता है और जैसे ही इशारा करता है तो सुल्तान पे मोहम्मद सलीम आक्रमण कर देता है, ठीक है। और आक्रमण कर करके क्या करता है, उसको मार के गिरा देता है। जैसे ही मार के गिराता है, और दूसरा जो उसका दोस्त है इख्तियार उद्दीन, इख्तियार उद्दीन क्या करता है कि सुल्तान के मस्तक को, यानी कि सुल्तान का जो माथा है वह सीधा काट करके अलग कर देता है। समझ रहे हो, सर इधर कर दिया और धड़ इधर कर दिया, पूरा शरीर से ही अलग कर दिया। यह काम कौन किया, ये, और पटक के गिराया कौन था, मोहम्मद सलीम। ठीक, इस तरीके से इसकी हत्या हो गई। इसी हत्या को देखते हुए बर्नी इस समय जिंदा है, ठीक है। ऐसे ही चलती है कहानी इतिहास में। बर्नी जो है लेखक के तौर पे इस समय काम इस समय काम कर रहा है। तो बर्नी लिखता है कि सुल्तान के मस्तक से, यानी कौन सुल्तान, जलालुद्दीन खिलजी, कहता है कि सुल्तान, स्टेटमेंट लिखिएगा, सुल्तान के मस्तक से रक्त टपक ही रहा था, मतलब खून टपक ही रहा था कि शाही चंदोबा अलाउद्दीन ने, ठीक है, अलाउद्दीन ने शाही चंदोबा अपने माथे पे रख लिया। शाही चंदोबा क्या होता है, शाही चंदोबा was a special cap, ठीक है, स्पेशल कैप था ये, और यह दरअसल पहनता था कौन, सुल्तान पहनता था दिल्ली सल्तनत का। तो अलाउ जलालुद्दीन खिलजी जब मरे तो उनके रक्त से, मतलब उनके माथे से खून टपक ही रहा था कि चाचा के माथा से शाही चंदोबा उठाया और अलाउद्दीन खिलजी अपने माथे पर पहन लिया, और इसी के साथ वो दिल्ली सल्तनत का शासक बन जाता है। बारह सौ छियानवे की बात है, ठीक है। यहाँ से जलाल अलाउद्दीन खिलजी शासक बन जाते हैं। लेकिन जलालुद्दीन खिलजी की कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती, उसके पीरियड की और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, उसको भी आप देखिए, ठीक है। यह तो पीछे वाली कहानी हो गई, मैंने बताया कि जो आक्रमण किया था तो इस तरीके से जलालुद्दीन खिलजी हट जाएगा और अलाउद्दीन खिलजी गद्दी पे बैठेंगे। अब देखो कुछ फैक्ट और है जलालुद्दीन से रिलेटेड, उसको भी आप लिखिएगा। लिखिए जलालुद्दीन खिलजी के दरबार में, जलालुद्दीन खिलजी के दरबार में, मैं पूरा बोल रहा हूँ, शॉर्ट में लिखूंगा, अमीर खुसरो, कुतुबुद्दीन अल्बी, कुतुबुद्दीन अल्बी और उसके साथ साथ ख्वाजा जमाल उद्दीन, ख्वाजा ख्वाजा जमालुद्दीन जैसे विद्वानों को संरक्षण प्राप्त था। ठीक है, ये सारे विद्वान जो हैं वह जलालुद्दीन खिलजी के दरबार में रहते हैं। और कई सारे हिस्टोरियन हैं वह कहते हैं कि जलालुद्दीन से बरनी का जो संबंध है वह अच्छा नहीं था। इसी वजह से क्या करता है बरनी जो है जलालुद्दीन के बारे में खूब आलोचना करता है। अब संबंध अच्छा नहीं रहेगा तो आलोचना ही करेगा ना, आप समझ रहे बात को? हाँ, तो इसीलिए बरनी ने इसकी काफी आलोचना की है जलालुद्दीन खिलजी की। एक दो पॉइंट और है जो कि जलालुद्दीन खिलजी के समय का ही है, उसको भी आप लिख लेंगे तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर होगा आपके लिए, ताकि आप बाकी लोगों से तो बेहतर हो सको। जलालुद्दीन खिलजी के समय एक बड़ा इंटरेस्टिंग काम हुआ था, इंटरेस्टिंग नहीं बोलेंगे उसको, आक्रमण हुआ तो आक्रमण इंटरेस्टिंग कैसे हो सकता है। वो हुआ था मंगोल इन्वेजन। ठीक है, मंगोल इन्वेजन से स्पेशल सवाल पूछते हैं एग्जामिनेशन में। ठीक है कि मंगोल इन्वेजन तो गिने चुने हुए हैं ना, तो लोग पूछते हैं कि बताओ जलालुद्दीन खिलजी के समय मंगोल इन्वेजन हुआ था या नहीं हुआ था, तो हुआ था तो किसके नेतृत्व में और कब हुआ था और क्यों हुआ था, इस तरीके के सवाल पूछ देते हैं। तो आप क्या करेंगे, आप तो परेशान हो जाएंगे ना बाबू, इसलिए आप लिखिए लिखिए मंगोल आक्रमण जलालुद्दीन खिलजी जब गद्दी पे बैठता है उसके ठीक दो साल बाद, उसके ठीक दो साल बाद बारह सौ बानवे में मंगोल आक्रमण होता है और आक्रमणकारी जो है वह उसका नाम है अब्दुल्ला, अब्दुल्ला के नेतृत्व में। ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा किस मंगोल आक्रमणकारी ने जलालुद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण किया था। अब हुआ क्या कि यहाँ से तो किया, लेकिन अब्दुल्ला और जलालुद्दीन के बीच में जब लड़ाई हुआ तो जलालुद्दीन जीत गए, अब्दुल्ला जो है माफी वाफी मांगा और दोनों के बीच में फ्रेंडशिप कायम हो गया, दोनों एक दूसरे का दोस्त बन गया। तो ज्यादा खतरा रहा नहीं, दुश्मन को ही दोस्त जब बना लिया तो फिर खतरा ही खत्म। ठीक है, इसके बाद बारह सौ बानवे के बाद कुछ साल बाद जो है एक हलाकू रहता है, हलाकू भी जो है मंगोल आक्रमणकारी है। ठीक है, उसके बारे में भी हम लोग कभी पढ़ेंगे। तो हलाकू जो है पहले ही आया था, आपको पता होगा मेरे ख्याल से इल्तुतमिश के समय। हलाकू का इस समय पोता है, पौत्र पोता को बोलते हैं ना, तो उसका जो पोता है वह दरअसल कुछ ही दिन बाद आक्रमण करता है। पोता का नाम है उलुग, उलुग खां नहीं उलुग, उलुग आक्रमण करता है, लेकिन उसको भी मार करके पिलपिला देता है। बुढ़वा जो बुढ़ा तो रहता है जलालुद्दीन, लेकिन बुढ़ा ऐसे ही नहीं ना हुआ था, पहले तो सूबेदार था, पहले तो सेनापति था। तो सत्तर वर्ष की उम्र में भी वो पढ़े हो ना कि अस्सी वर्षों की हड्डी में जागा जोश पुराना था, और आ, पता नहीं कि वो जो वीर कुंवर सिंह के बारे में आगे क्या लाइन है मैं भूल रहा हूँ, हम लोग बचपन में बहुत पढ़े थे, आप लोग भी पढ़े होंगे। ठीक है, तो यह जो बुढ़ा डायरेक्ट हुआ नहीं था, सेनापति वगैरह था, तो सत्तर साल की उम्र में भी काफी मजबूत था। उलुग खां को बहुत मार मारा, उसको हरा दिया। ठीक है, यहां से एक नया फैक्ट पूछा जाता है, स्टार मार्क करके लिखिएगा, ठीक है। उलुग खां को जब हरा दिया गया तो उलुग खां भी तो मंगोल था ना, और दिल्ली सल्तनत पे आक्रमण किया था। तो जब हराया तो उसको बोला जलालुद्दीन ने कि ऐसा है कि तुम तो हार गए हो बेटा, ज्यादा बोलोगे तो कटा जाओगे, तो तुम ऐसा करो कि इस्लाम कबूल कर लो। अब मंगोल, जो मंगोल यहाँ पर आए थे, देखो फिर से मैं बोल रहा हूँ, जो मंगोल दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण किए थे और जलालुद्दीन खिलजी ने जिन्हें पराजित कर दिया और वह अपने पराजय के पश्चात इस्लाम स्वीकार कर लिया, इस्लाम धर्म को स्वीकार कर लिए, उन्हें नव मुसलमान कहा गया, उन्हें एक नया नाम दिया गया जिसी को हम लोग नया मुसलमान या नव मुसलमान कहते हैं। इसको जरूर लिखना, इससे कई बार सवाल पूछे गए हैं, नव मुसलमान या नया मुसलमान, ये दोनों कहा गया। और जब हलाकू का पोता जब हारा तो उसको जलालुद्दीन ने कहा कि अब तुम दिल्ली में ही रहो, तो दिल्ली में कहाँ पे रहने के लिए बोला था बताओ, कोई बताओगे? क्योंकि वह मंगोल था तो उस समय जो वो किसी और प्लेस पे रहता था, लेकिन जब रहने लगा तो उस प्लेस का नाम दे दिया गया मंगोलपुरी, ठीक है, जहां पे मंगोल रहेंगे उसको मंगोलपुरी कहा जाएगा। तो मंगोलपुरी दरअसल उसका नाम दे दिया गया। यह जो फैक्ट था टोटल, यह फैक्ट था जलालुद्दीन खिलजी के बारे में। जलालुद्दीन खिलजी में इससे ज्यादा और भी कोई फैक्ट जानने की आपको आवश्यकता नहीं है। यदि आप इतना जानते हैं तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप आसानी से इस इससे आने वाले सवाल को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए आज के लेक्चर में इतना ही साथियों। मुझे पूरा उम्मीद है कि चीजें आपको समझ में आई होंगी। जहां पर समझ में नहीं आया होगा तो मिनट और सेकंड के साथ आप नीचे बताना, और फिर मिलेंगे हम लोग एक नए लेक्चर में। और मुझे पूरा भरोसा है कि आप चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर ही लेंगे और लोगों के साथ शेयर भी करेंगे। सो आप लोग प्लीज नए लोगों को कनेक्ट करो यार, क्योंकि बहुत कम बच्चे हैं। आप लोग नए बच्चों को कनेक्ट करेंगे और मुझे मजा आता है और थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिलता है, मोटिवेशन मिलता है कि ताकि और मैं आगे काम कर सकूं। सो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है कि नए बच्चों को जितना ज्यादा से ज्यादा आप ऐड कर सकते हैं हमारी मदद कीजिए। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहिए। Thank you very much.